इस रोका चंद्रियान तीन वुद्वार 23 सगस को चांद पर सौफ लेंडिंग की पोशिश करेगा इस मिशन के सफलता के साथ ही भारत अंत्रिक्ष के शेत्र में एक बड़ी छलांग लगाने के लिए पूरी तरह तयार है चांद पर सफलता पूर्वक सौफ लेंडिंग के साथ ही भारत, अमेरिका, रूस और चीन के बाद ऐसा करने वाला दुनिया का चौथा देश बन जाएगा वहीं चंद्रियान तीन मिशन को लेकर इसरू के स्पेस एप्लिकेशन सेंटर ने सुमबार को कहा कि चांद पर सौफ लेंडिंग की भारत की इस दूसरी कोशिश में अगर कुछ भी गड़बड दिखती है या लेंडर मॉडियूल से जुड़े कोई समस्या उत्पन होती है तो लेंडिंग को 27 अगस्त के लिए टाल दिया जाएगा एमराबाद इस्तित इस्रो के अंतरिक्ष एप्लिकेशन सेंटर के निदेशक निलेश एम देसाई ने कहा लेंडिंग के संबंद में ने लेंडर मॉडियूल की सेहत और चांद पर उस वक्त की इस्तितियों के आधार पर लिया जाएगा समाचार एजनसी पीटी आई ने निदेशक देसाई के हवाले से कहा 23 अगस्त को चंद्रियान 3 के चंद्रमा पर उतरने से 2 घंटे पहले हम लेंडर मॉडियूल की सेहत और चंद्रमा पर इस्तितियों के आधार पर फैसला करेंगे कि उस समय इसे उतारना उचित होगा या नहीं उन्होंने कहा कि अगर कोई भी फैक्टर अनुकुल नहीं लगता है तो हम मॉडियूल की लेंडिंग को 27 अगस्त के लिए टाल देंगे हलाकि इसके साथ ही वो उमीद जताते हैं कि मून लेंडिंग में कोई समस्या नहीं होने चाहिए और हम 23 अगस्त को चंद्रियान 3 मॉडियूल को सफलता पूरवक चांद पर लेंड कराने में सक्षम होंगे इस रोने मंगलवार को चंद्रियान 3 मिशन के लेंडर पोजीशन डिक्टेशन कैमरे से ली गई चंद्रवा की तस्वीरे जारी की हैं चांद की ये तस्वीरे 19 अगस्त को लगभग 70 किलो मीटर की उचाई से ली गई थी इस रोने बताया कि LPDC से ली गई तस्वीरे यान पर मौजूद चंद्रवा के संधर्व मांचित्र के साथ मिलान करके इसकी स्थिती रिधारित करने में मिशन के लेंडर मौड्यूड की साहिता करती है LM के बुद्वार को चंद्रवा की सता पर सौफ्ट लेंडिंग करने की उमीद है इसरों ने इससे पहले सुमवार को LHDC कैमरे से ली गई चंद्रवा के सुधूर पिछले भाग की तस्वीरे जारी की थी एमदाबाद इस्तित स्पेस एप्रिकेशन सेंटर द्वारा विक्सित ये कैमरा नीचे उतरते समय ऐसे सुरक्षित लेंडिंग शेत्री का पता लगाने में साहिता करता है जहां चट्टाने या गहरी खाईया ना हो वीडियो डेस्क अमरुजला.com अमरुजला निश्पक्ष निर्भी निरंदर